इस बार घिर गए हैं क्या आप इधर?
ब्रजेश जी, आपने अपने प्रथम जो आपका उद्बोधन था उसमें आपने सभी सीटों का दूसरे चरण के आपने चित्रण किया है। मुझे एक आ रहा है ब्रजेश जी, थोड़ा सा बंद करेंगे।
हाँ, मैं ठीक कराता हूं, आप कंटिन्यू रखें जी।
दूसरा, हाँ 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 दूसरा मैंने ये कहा कि पिछली बार की हम सभी सीटें जीते थे एक अमरोहा को छोड़ करके, और उस अमरोहा का सीट को इस बार हम फतेह करेंगे, जीतेंगे। और जो भारतीय जनता पार्टी अपने नेता NarendraModi जी के नेतृत्व में UTTAR PRADESH के अंदर 80 में से 80 सीटें देने के लिए प्रतिबद्ध है, हम उसको पूर्ण करेंगे। क्योंकि जब 2014 2019 का भी अगर आप इलेक्शन देखेंगे तो आपको दिखेगा कि इन सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का वर्चस्व शुरू से रहा है। यहाँ तक कि गठबंधन के बावजूद वहां पर सफलता लोगों को नहीं मिल पाई। एक अमरोहा की सीट बहुजन समाज पार्टी को चली गई थी। लेकिन देश एक दो तरफा, दो चीजें देश के सामने है। 2014 से पहले का भारत, 2014 से 2024 तक का भारत, दोनों में एक विशाल अंतर है। हमें अपने बच्चों का भविष्य सुरक्षित चाहिए, हमें देश सुरक्षित चाहिए। हमारे सामने एक NarendraModi जैसा ईमानदार नेता सामने है जिसको जनता भरोसा करती है और वोट दे रही है।
हम्म।
इसीलिए विपक्ष एक नहीं हो पाया, विपक्ष के कोई नेता आपस में मिल नहीं पाए, पार्टियां टूट गईं, दल छूट गए, और आज नतीजा ये है कि मात्र Samajwadi Party और Congress का एक मजबूरी का साथ रह गया है। इसी तरीके से आप देश भर में अगर देखेंगे जो IndiaAlliance था उनके प्रमुख गठबंधन आपस तोड़ चुके हैं।
मेरा अगला सवाल है आपसे कि इस बार भारतीय जनता पार्टी एक मेजर क्राइसिस से गुजर रही है, आपके यहाँ गुटबाजी खुलकर सामने आ रही है। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि आज भी और पिछले एक हफ्ते से लगातार दूसरे चरण के ज्यादातर सीटों पर ये आपके खिलाफ ये जातीय पंचायतें हो रही हैं। आप कहेंगे तो मैं जाति का नाम भी बता दूंगा। इसको रोकने में आप कामयाबी आपको पहले चरण में भी नहीं मिली और इस बार भी आपके खिलाफ पंचायतें हो रही हैं, क्यों?
देखिए, जब एक अंग्रेजों का असूल रहा है, पहले धर्म के आधार पर बांट लो, जब धर्म के आधार पर ना बटे तो फिर समाज को जातियों के आधार पर बांट लो। मैं, मैं ब्रजेश जी, मैं लगातार एक महीना होली के बाद से पश्चिम क्षेत्र में ही रहा। आज मैं एक महीने बाद डिबेट कर रहा हूं, क्योंकि मैं लगातार सब जिलों में दौरे और लगातार पब्लिक मीटिंग्स की जिम्मेदारी मेरे पास थी। जो आप पश्चिम की बात करना चाह रहे हैं कि एक जाति विशेष के लोगों ने, ऐसा नहीं है। कुछ एक दो लोगों ने अपने समूह के साथ जरूर आवाज उठाई है, लेकिन सभी जातियां धर्म एक नुष्ट होकर के भारतीय जनता पार्टी के पीछे हैं। जातियों के आधार पर देश नहीं बंटता है, धर्म के आधार पर एक देश बार एक बार बट चुका है, उसका दंश हम आज तक झेल रहे हैं। लेकिन जो बटे थे, देश छोड़ करके गए थे, जो अलग देश एक बना के गए थे, उनकी दुर्दशा आज जनता के सामने है कि कटोरा लेकर के दुनिया भर में भीख मांगते फिर रहे, भीख भी देने को तैयार नहीं है।
अच्छा, आप हट बच रहे हैं तो मैं साफ साफ पूछ लेता हूं, ये राजपूतों की पंचायत आपके खिलाफ हो रही है, आप रोक नहीं पा रहे हैं इसको।
ब्रजेश जी, मैं नहीं समझता कि राजपूत इससे सहमत होंगे। खाली फिर मैंने ऐसे कहा कि एक दो लोग अपनी महत्वाकांक्षा को लेकर जरूर कोई बात कह रहे होंगे।
जी।
समाज पूरा भारतीय जनता पार्टी के साथ में है और ये राष्ट्रवादी समाज है, देश की सुरक्षा में अपने प्राणों को निछावर करता है। यह देश को टूटने और तोड़ने के लिए वोट नहीं करेगा।
तो आपका क्लेम है कि आठ में आठों जीतेंगे आप,
देश का वोट जो है NarendraModi को तीन बार प्रधानमंत्री बनाना चाहता है।
आपका क्लेम आठ में आठ है।
निश्चित रूप से हम जीतेंगे।
जी।
हम 2019 के जब सपा बसपा के हम निश्चित रूप से आठ में आठ जीतेंगे। अगर हम अस्सी में अस्सी जीतने की बात करते हैं तो हम आठ में आठ जीतेंगे। ये हमारा प्रण है।
शुक्रिया आपका, धन्यवाद। हमारे साथ जुड़े रहिएगा, मैं इस पर चर्चा को आगे।